अगर आज के दिन मज़ा आया तो कमेंट में लिखिए, कुछ भी लिखिए जो मन में आए। आप देखेंगे SEPC पंद्रह परसेंट ऊपर चला, एक टाइम पे अठारह परसेंट ऊपर था। एक्शन आया कि नहीं? बिल्कुल आया एक्शन। यहाँ पे हमने बाय किया था, एसएल कटा था, आज फिर री एंट्री की स्टॉक ब्लास्ट। तो ये चीज़ होती है, आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी, जो आपका एसएल काट रहा है ना वही आपको प्रॉफिट देगा। अगर वो ऊपर जाएगा ना तो प्रॉफिट तो देगा ही ना, तो ये चीज़ है। और एसएल हंटिंग के बाद जो वॉल्यूम आते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं और एक्शन भी तगड़ा आता है। तो स्टॉक को मेरे हिसाब से निकालना चाहिए, चौंतीस पैंतीस के आसपास निकाल सकते हैं। हालांकि मैंने पार्शियल बुकिंग कर ली है, मैं इसमें सिंपली होल्ड करने का सोचूंगा, ठीक है। क्योंकि होता है क्या, स्टॉक में एक तरफा एक्शन आ रहा है, ये स्टॉक पचास भी जा सकता है, हो सकता है साठ चला जाए, मतलब हो कुछ भी सकता है, ठीक है। अब देखो स्टॉक कहाँ पे चला जा चुका है, ऑल टाइम हाई पे है। अब ऑल टाइम हाई पे स्टॉक को आज़ाद नहीं, नहीं ऑल टाइम हाई पे नहीं है, बत्तीस इसका रजिस्टेंस, एक सेकेंड, बत्तीस रजिस्टेंस है तो बत्तीस तक चाहे तो बुक कर सकते हैं, यहाँ पे एक सप्लाई आ सकती है, तो ये बात है। इसके अलावा देखते हैं ट्रिपल ए टैग ऐसे ही चल गया ये तो। रेन होल्डिंग मैंने बताया था ना, ये स्टॉक भी बहुत अच्छा एक्शन दिखा है, साढ़े आठ परसेंट तेज़ है, यहाँ तक स्टॉक आराम से जा सकता है। तो ये है समय, ऐसे समय में कमाना होता है, ऐसे समय में लोग अगर स्किप कर देते ना तो वो प्रॉफिट नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा ये भी स्टॉक चला है, लाइका लैब भी दो दिन से लगातार चल रहा है। इसके अलावा विजया डायग्नोस्टिक, एक भाई कह रहे थे ना कि आपके रिकमेंडेशन से फंस गया हूँ, नौ सौ सोलह पे खरीद लिया। पहली बात तो मैं कोई रिकमेंडेशन देता नहीं हूँ, ठीक है। और आज चल गया ना पाँच परसेंट ऊपर, नौ सौ सोलह पे ख़रीदे भी हैं तो नौ सौ सैंतालीस से प्रॉफिट तो दे रहा है ना। तो ये चीज़ है, volume drive setup movement आ गया तगड़ा, ये चीज़ होती है। और लोग आजकल क्या कर रहे हैं ना, ब्लेम करते हैं, कुछ भी हो जाता है दूसरे को ब्लेम करते हैं। अगर आपका प्रॉफिट होता है और आप सामने वाले की अगर मोटिवेट नहीं कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ बढ़ाई करो, मोटिवेट अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप ब्लेम भी नहीं करना चाहिए आपको। क्योंकि मतलब मैंने ये देखा है कि अक्सर लोग का जब देखता हूँ ना, दस बार देखते हैं सेटअप अच्छा काम कर जाता है, उस टाइम वो कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन जिस दिन लॉस होता है ना उस दिन कहते हैं कि आपने फंसवा दिया। मैं कह रहा हूँ क्या कि पूरा पैसा इसमें लगा दो, ये कर लो वो कर लो, मैं तो कुछ कहता ही नहीं कि इसको ख़रीद लो, मैं कहता हूँ बस अच्छा लग रहा है, आपकी मर्ज़ी खरीद रहे हैं, प्रॉफिट लॉस आपका होगा ना, आप प्रॉफिट या लॉस किसी को देंगे थोड़ी ना, ये चीज़ होती है। इसके अलावा कुछ और स्टॉक देखते हैं। ल्यूमैक्स, ये स्टॉक मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा एक्शन दिखाने वाला है। अब अगर यहाँ पे मतलब डू और डाई सिचुएशन है, ये की लेवल है, यहाँ इसके ऊपर निकलता है तो एक्शन आना ही आना चाहिए, अन्यथा फिर ये स्टॉक और नीचे वापस से फिर चला जाएगा। सिंपल सी बात है, ये लास्ट चांस स्टॉक के लिए अच्छा परफॉर्म करने का। और बालकृष्ण पेपर, ये स्टॉक भी काफ़ी बेटर है, अगर इसको देखा अट्ठाईस पॉइंट पचास के आसपास की लेवल है। SBC Export मैंने कल बताया था, आपको याद होगा, और एक हफ्ते से मैं इसको ट्रैक कर रहा हूँ, यहाँ पे भी मैंने आपको वीडियो में बताया था अगर आपको याद हो। तो ये चीज़ एक हफ्ते से ट्रैक किया, स्टॉक नीचे आया, कॉन्ट्रैक्ट किया, उसके बाद चला है। ये बात होती है, आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी है कि जो आपका एसएल काट रहा है वो तो प्रॉफिट देगा, तो आपको अच्छा प्रॉफिट दे के जाएगा।
तो ये बात है, यहाँ पे देखेंगे ऑलमोस्ट ब्रेकआउट तो दिया था हल्का फुल्का, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये यहाँ पे एंटर किए होंगे कुछ लोग, कुछ लोग यहीं पे एंटर कर लिए होंगे फोमो में, तो उनको एंट्री दिया, एसएल काटा, फिर चला है। इस प्रकार से मार्केट हमेशा चलता है। तो बढ़िया है, बनाइए पैसा, लेकिन बस हाँ एक चीज़ याद रखिए कि ऐसे टाइम पे, ऐसे टाइम पे मतलब जल्दी बुक मत करना। पार्शियल बुकिंग कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं पूरा यहीं पे बेच के निकल जाए, क्योंकि लॉस होता है ना तो आप होल्ड कर लेते हैं, तब हिम्मत आ जाती है। प्रॉफिट के समय हिम्मत चली जाती है, सोचते हैं प्रॉफिट कहीं घट ना जाए, ऐसे काम थोड़ी ना होता है। इस प्रकार से बात होती है। अब यहाँ पे देखेंगे ये भी चल सकता है 56 के आसपास। श्रीराम प्रॉपर्टीज़ ये भी बताया था मैंने, अराउंड यहाँ बताया था, कॉस्ट टू कॉस्ट पे ही है। कैस्ट्रॉल इंडिया ये स्टॉक में एक्शन आना चाहिए, लेकिन ये इनसाइड, इनसाइड भी बन गई है, लेकिन जो आ, कैंडल का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा है। मैं ये चाहता हूँ यहाँ तक आओ 280 के आसपास तक, तब थोड़ा सा इसमें कंसोलिडेशन दिखाना चाहिए। ये भी स्टॉक चला फिर नीचे आ गया। ओसवाल ग्रीन की बात करें, इसमें भी ये खुला ही गैप आप तो इसको तो लेना ही नहीं था, ठीक है। डेढ़ सौ रुपये के आसपास है मेरे हिसाब से, इसमें एक्शन बहुत जल्दी आना चाहिए। अगर आज का हाई क्रॉस करता तो स्टॉक को चलना चाहिए। ये भी स्टॉक चला है, ये भी स्टॉक चल नहीं, ये नहीं चला है। इसके अलावा देखेंगे नेल्को, इसमें एक्शन आया है। सोना कॉम गैप अप खुल गया था तो अवॉइड करना है। रेन होल्डिंग ये तो बता ही दिया चला है इसमें। सिंजीन ये भी चला है। एमक्योर गिरा है, देखिए एमक्योर गिरा है, यही एक स्टॉक है जिसमें मतलब वॉल्यूम ही नहीं आ रहा है और गिर भी रहा है। और फार्मा बाकी सब एक्शन में, ये भी स्टॉक एक टाइम पे छः परसेंट ऊपर था, जिसके पास है बने रह सकते हैं। सीटीसी भी निकालना ही निकालना, याद रखिए इस चीज़। ये स्टॉक तगड़ा चला, कैपलिन पॉइंट टारगेट दे दिया एक ही दिन के अंदर। उसके अलावा आईसीआईएल, अब कुछ स्टॉक जो अच्छा कर सकते हैं उसका पहला स्टॉक है आईसीआईएल। ये की की लेवल मैंने ड्रॉ किया हुआ है, अराउंड क्या है लेवल 432 मान के चलिए, 432 की लेवल है, इसके ऊपर एक्शन आना चाहिए स्टॉक में, ठीक है। स्विंग के लिए कंसीडर करेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा। स्टॉप लॉस में पाँच परसेंट तो लेना ही पड़ेगा, देख लेते हैं, पाँच परसेंट तो लेना ही पड़ेगा, हाँ पाँच परसेंट कैसे रहेगा। त्रिवेणी इंजीनियरिंग ये भी अच्छा लग रहा है, चार सौ पचासी के ऊपर इसमें भी एक्शन आ सकता है। स्वराज इंजन ये भी काफ़ी सॉलिड लग रहा है, इसमें भी एक्शन आ सकता है, चौंतीस सौ पचास, चौंतीस पचास के आसपास मान के चलिए, ठीक है। और एक और स्टॉक है, ये स्टॉक कहाँ से आ गया, टेक्स इंफ्रा था शायद वो, टेक्स इंफ्रा मुझे अच्छा लग रहा था, हाँ टेक्स इंफ्रा ये स्टॉक भी मुझे सॉलिड लग रहा है, इसमें भी एक्शन आ सकता है अराउंड अगर स्टॉक 144 पे निकलता है तो। लेकिन सबसे अच्छा जो कन्विक्शन है मेरा वो त्रिवेणी में है, आईसीआईएल में है और स्वराज में, इन तीनों में है। और टेक्स रेल में, टेक्स इंफ्रा जो है उसमें उतना कन्विक्शन नहीं है। तो ये रही आज की वीडियो। और हाँ रिप्लाई ज़रूर, मतलब कमेंट ज़रूर करिएगा अगर आपने अच्छा प्रॉफिट आज के दिन बनाया तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।